Hello friends, welcome to my youtube channel commerce classes by vishal sir. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज हम class 11 subject business studies, इसको हिंदी में व्यावसायिक अध्ययन कहते हैं, और इसमें भी हम चैप्टर 8 कह लीजिए या यूनिट 8 कह लीजिए, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। और इसमें भी Sources of Business Finance हमारे टॉपिक चल रहा है, इसको पढ़ेंगे। इससे पहले मैं बोलना चाहूँगा कि मैंने ऑल यूनिट सेवन जितनी भी 11th क्लास की Business Studies की है, सब पे मैंने बहुत, अ, हर टॉपिक वाइज काफ़ी मेहनत करके वीडियोस बना रखी हैं। अगर आपने वो नहीं देखी हैं तो आप उनको ज़रूर देखिएगा और सीक्वेंस में सारी यूनिट देखते रहिएगा तो आपको अच्छे से सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। आइए समय ख़राब ना करते हुए आज हम पढ़ाई की ओर चलते हैं। आज हम पढ़ेंगे classification of sources of fund. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि जितने भी सोर्सेज ऑफ फंड या Sources of Business Finance होता है, किसे कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं। ठीक है, जो भी बिजनेस में हम फंड चाहिए, हमें पैसा चाहिए, ठीक है, कैपिटल चाहिए, मनी चाहिए, तो उसको कैसे, कितने सोर्सेज में हम क्लासीफाई कर सकते हैं। देखिए चलते हैं, ये रहा नंबर 1 है सोर्सेज ऑफ फंड्स, हम पढ़ रहे हैं on the basis of period number 1। Number second पढ़ेंगे on the basis of ownership, और नंबर 3 पे पढ़ेंगे on the basis of sources of generation. तो तीनों के बारे में थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे हम इसमें। मैंने on the basis of period, देखा आपको long term के लिए फाइनेंस चाहिए होता है और short term के लिए फाइनेंस चाहिए होता है और मिड टर्म के लिए भी चाहिए होता है। ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे। सेकंड है on the basis of ownership, ये owners fund और borrowed funds, इसके बारे में भी पढ़ेंगे, और on the basis of source of generation, internal sources, external, तीनों के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए आगे हम पढ़ाई की ओर चलते हैं। अब हम पहला वाला जो तो हमारा उसके बारे में पढ़ रहे हैं, on the basis of period. आप तीन तरह के पीरियड एक बिजनेस में होते हैं। नंबर 1 होता है long term. जब भी हम बात करते हैं मोर देन 1 2 3 इयर्स 4 5 इस तरह से, तो उसको बोला जाता है long term. Long term की जो है वो मोर देन 1 ईयर से ज़्यादा, 1 ईयर 2 3 4 5 10, जो भी इतना लंबा पीरियड होता है उसको long term बोला जाता है। long term के लिए हमें बिजनेस फाइनेंस जो चाहिए होता है, फंड चाहिए होते हैं, वो कहाँ से ले सकते हैं? हम इक्विटी शेयर से ले सकते हैं, रिटेन अर्निंग से ले सकते हैं, प्रेफरेंस शेयर से ले सकते हैं, डिबेंचर से, loan from financial institution, loan from banks. ये सब का सब जो पैसा हमें इकट्ठा होता है, फंड जो इकट्ठा होता है, वो long term के लिए इकट्ठा होता है, और ये सारे सोर्सेज हैं जिसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे हम। सेकंड है medium term. medium term क्या होता है? medium term क्या होता है? जो बीच का होता है, मतलब short term लगभग 1 ईयर या 6 मंथ का माना जाता है। 1 ईयर का आप short term कह सकते हैं, लगभग 1 से 3 ईयर का medium term होता है, और उसके बाद long term जो होता है मोर देन 3 ईयर्स होता है, 5 10 इस तरह से। तो medium term की जब बात करें तो आप कहाँ कहाँ से सोर्सेज से फंड, कौन कौन से सोर्सेज है फंड इकट्ठा कर सकते हैं। आप बैंक से लोन ले सकते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से ले सकते हैं, पब्लिक डिपॉजिट से ले सकते हैं, या लीज फाइनेंसिंग से भी ले सकते हैं। और नंबर थर्ड हम पढ़ रहे हैं short term, ये आपका होता है लेस देन 1 ईयर। क्या होता है ये? लेस देन 1 ईयर, एक साल से कम के लिए जब पैसे की बात करते हैं तो उसको हम बोलते हैं ठीक short term. और जब 1 ईयर से लेके आप कह सकते हैं 3 ईयर्स के बारे में बात होती है तो मिड टर्म, और जब मोर देन 3 ईयर्स के बारे में बात होती है तो इसको बोला जाता है long term. Short term में क्या होता है, जैसे trade, trade, trade credit, factoring, bank, commercial paper, तो ये सारा आता है on the basis of period, इसके बारे में बात करते हैं। सेकंड हम बात करें on the basis of ownership. Ownership के बेस पे भी जो हम फंड इकट्ठा कर सकते हैं, इसमें नंबर वन होता है ओनर्स फंड और नंबर सेकंड होता है बोरोड फंड। देखिए बिजनेस में जो भी फंड, जो भी पैसा, जो भी कैपिटल अपने पर्सनल सोर्सेज से एक बिजनेसमैन इकट्ठा करके बिजनेस में लगाता है उसको बोला जाता है ओनर्स फंड। एक कंपनी के बाद में बात करें तो क्या होता है, इक्विटी शेयर्स और रिटेन अर्निंग। रिटेन अर्निंग होते हैं लास्ट ईयर्स के जो प्रॉफिट आपके हैं पास हैं, वो जो इकट्ठे होते हैं रिटेन अर्निंग्स बोला जाता है। तो ये दोनों ओनर्स फंड होते हैं। इस ये मालिक खुद लगा सकता है बिजनेस में अपने जो पुराने बचे हुए लाभ है उनमें से या फिर इक्विटी शेयर में से जो इशू करके पब्लिक से ले जाते हैं। और बोरो फंड क्या होता है, जो बाहर वालों से लोन लेते हैं, लोन फंड हो गया एक तरह से, डेप्ट फंड हो गए। क्या हो गया इसमें, डिवेंचर्स हो गए सबसे पहले, लोन फ्रॉम बैंक्स हो गया, loan from financial institution, public deposit, lead financing, ठीक, एंड कमर्शियल पेपर। तो ये सारा का सारा आता है बोरोड फंड में, ठीक। Owner fund plus borrowed fund दोनों को मिला के किसी भी बिजनेस की कैपिटल इकट्ठा करते हैं। कुछ परसेंटेज इसमें ओनर्स फंड की होती है और कुछ परसेंटेज में बोरोड फंड की होती है, दोनों का एक प्रपोर्शन रखना पड़ता है। सबसे अच्छा कैपिटल का सोर्सेज यही माना जाता है। और नंबर थर्ड पढ़ रहे हैं हम on the basis of sources of generation. Generation के बेस पे हो सकता है इंटरनल सोर्सेज जो अंदर से किसी बिजनेस के अंदर के होते हैं वो इंटरनल रिसोर्सेज बोला जाता है, और जो इंटरनल के अलावा होते हैं बाहर से जो पैसा लिया जाता है वह एक्सटर्नल बोला जाता है। इसमें इक्विटी शेयर और रिटेन अर्निंग जो अभी हम बात कर रहे थे पीछे ओनर्स फंड की, वो लगभग इंटरनल सोर्सेज ही हो गया। और एक्सटर्नल में जो बाहर वालों से लिया जाता है वो सारा यही है, loan from financial institution, loan from banks, preference shares, public deposit, debenture, lease financing, commercial paper, trade credit, factoring. तो ये सारे सोर्सेज हैं जहाँ से हम पैसा बाहर वालों से ले सकते हैं, ठीक है। अब हम पढ़ रहे हैं classification of the period of basis of period, ठीक है। पीरियड के बेस पे कैसे आप क्लासिफिकेशन की बात कर सकते हैं। देखो जो हम बात कर रहे थे long term फाइनेंस, अभी हम पीरियड की बात कर रहे थे तो उसमें ये होता है जब long term के लिए हमें पैसा चाहिए होता है, कब long term मतलब मैं आपको बता रहा थ्री ईयर्स से ज़्यादा, मिनिमम फाइव ईयर्स आ गया, तो it refer to the fund raise for a long period minimum five years and it is use for the investment in fix asset which required for permanent need of the business. जब किसी भी बिजनेस में आपको पाँच, कम से कम पाँच साल के लिए पैसा चाहिए होता है, ठीक है, तो आप फिक्स कैपिटल भी बोला जाता है इसको, long term फाइनेंस भी बोला जाता है। तो इसमें उस टाइम के लिए फंड इकट्ठा किया जाता है, ठीक है। ये परमानेंट नीड के लिए होता है किसी बिजनेस की, फिक्स एसेट इसमें ऑलमोस्ट इन्वेस्टमेंट इसमें आता है। और यूजुअली long term फाइनेंस में शेयर होल्डर से पैसे लेते हैं, डिबेंचर होल्डर से लेते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लेते हैं, रिटर्निंग से ले सकते हैं। दूसरा है medium term finance. Medium term finance में क्या होता है, आपको बताया था वन टू फाइव ईयर्स, मैं आपको थ्री का बता रहा था तो यहाँ फाइव हो गया, फाइव से बिल्कुल क्लियर हो जाता है। वैसे ये फर्स्ट टू थ्री वाला कॉन्सेप्ट भी ठीक है, ये गलत नहीं कह सकते आप, ठीक है। तो आप ये पूरे एक बिजनेस की एस्टेब्लिशमेंट की बात के हिसाब से बताया गया है कि अगर हम फाइव ईयर्स की, मोर देन फाइव ईयर्स की बात करते हैं तो लॉन्ग है, और फर्स्ट टू फाइव की बात कर रहे हैं तो मीडियम है, और मिनिमम वन ईयर की बात कर रहे हैं तो वो शॉर्ट है या वेरी शॉर्ट है, ठीक है। तो it is use very short वैसे सिक्स मंथ के लिए होता है। It is use for the modernisation and expansion of business, usually it is raise for a first to five years. इसमें आप क्या करते हैं, डिबेंचर होल्डर से पैसे ले सकते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से ले सकते हैं, कमर्शियल बैंक से, पब्लिक डिपॉजिट से। तो ये medium term फाइनेंस कहलाता है, ओके। और तीसरा होता है short term finance. Short term finance हमेशा लेस देन वन ईयर के लिए होता है। ये इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, जब भी हम एक साल से कम के लिए पैसे इकट्ठा करते हैं उसको short term कहते हैं। short term की तो डेफिनेशन बिल्कुल ठीक है। And it is use for meeting the short term needs of the business such as investment, working capital. Main working capital का जो पैसा डेली के डेली खर्चों के लिए जो पैसा चाहिए होता है उसे हम वर्किंग कैपिटल के लिए बोला जाता है। तो इसमें purchase of material, purchase of payment of wages and salaries, rent etcetera, ये सब चीज़ें इसमें आती है। अभी हम जो सेकंड पढ़ रहे थे classification on the basis of ownership. Ownership के बेस पे हम कैसे क्लासिफिकेशन कर सकते हैं ओनर्स फंड और borrowed फंड, तो ये हम पढ़ रहे थे, इसके बारे में आपको थोड़ा बता रहा था। तो देखिए पढ़ते हैं इसके बारे में थोड़ा सा। तो ओनर्स फंड या ओनरशिप कैपिटल क्या होती है? It is the amount of capital contribute by the owner, partners of the share holders और द शेयर होल्डर्स मे बी। एक बिजनेस में जो भी मालिक या अगर पार्टनर्स है तो पार्टनर्स, या जो शेयर होल्डर है वो, जो भी हो सकता है, जो पैसे लगाते हैं अपने पर्सनल सोर्सेज से, तो उसको हम ओनर्स फंड या ओनरशिप कैपिटल कहते हैं। इसमें इशू ऑफ शेयर आ जाता है। अगर कंपनी की बात करें, पार्टनरशिप बिजनेस की बात करें, जो पार्टनर्स लगाते हैं वो हैं, रिटर्न अर्निंग्स आ जाती हैं, पिछले साल के प्रॉफिट हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है सोर्सेज हैं Business Finance के। सेकंड क्या रहा है वो हमें इसके ओनर्स फंड के फीचर्स बता रहा है कुछ। इसमें रिस्क कैपिटल भी होती है। इट इज एक तरह की रिस्क कैपिटल है, क्योंकि जो सारा का सारा रिस्क जो होता है इसमें एंटरप्राइज पे डिपेंड करता है, शोल्डर पे डिपेंड करता है, इसलिए इसे रिस्क कैपिटल भी बोला जाता है। और ये परमानेंट सोर्स है कैपिटल का, क्योंकि शेयर होल्डर को पूरी लाइफ टाइम में जरूरी नहीं होता पेमेंट करें ना करें, but preference share holder debenture की तो पेमेंट करनी पड़ती है। नो सिक्योरिटीज रिक्वायर्ड, सिक्योरिटी कोई जरूरत नहीं होती। It provides the right to manage and control the business, तो आराम से अपने बिजनेस को सही ढंग से मैनेज और कंट्रोल कर सकते हैं इस फंड से आप। सेकंड होता है बोरोड फंड, जो भी आप इंटरनल के अलावा जो होते हैं, ओनर्स फंड के अलावा वो बाहर वालों से जो लिया जाता है उसको बोला जाता है borrowed fund. It refer to fund raise through loans and borrowings. Loans और बोरोइंग्स हम जो लेते हैं वो हैं। इसमें डिबेंचर्स आते हैं, मेन डिबेंचर होल्डर्स हैं, पब्लिक डिपॉजिट है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, कमर्शियल पेपर है, ये सब चीज़ें इसमें आती हैं। इसके क्या फीचर्स होते हैं, ये एक फिक्स पीरियड के लिए रेज किया जाता है, इस पर एक फिक्स परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ता है। ये बड़ी बात है भाई, जब भी डिबेंचर इशू करेंगे तो क्या आगे आपने देखा होगा टेन परसेंट इस तरह लिखा रहता है, तो आपको ये इंटरेस्ट देना पड़ता है, either you are using that money और नॉट, चाहे प्रॉफिट हो, either you are earning profit और loss, you have to pay fix rate of interest on borrowed capital. ये it is a charge against asset या चार्ज ऑन एसेट्स, किसी भी एसेट्स पर चार्ज होता है। चार्ज का मतलब होता है अगर आप पेमेंट नहीं करेंगे तो वो बेच दी जाएगी asset. No sharing of control in management, ठीक है, मैनेजमेंट इसमें कोई शेयरिंग वेरिंग नहीं करता, कंट्रोल कुछ नहीं होता मैनेजमेंट का इस पर। और हम पढ़ रहे हैं classification on the basis of source of generation के बेस पे, जो हमने पढ़ा था चार्ट तीनों उनके बारे में ही है ये। तो पहला पढ़ रहे हैं इंटरनल सोर्सेज। कौन से होते हैं इंटरनल सोर्सेज?
देखिए पढ़ते हैं, it refer to the fund that are generated within the organisation. Organisation के अंदर ही जहाँ से पैसे इकट्ठा किया जाता है उसे इंटरनल सोर्सेज बोले जाते हैं। Equity share, disposing of surplus stock, retaining earnings etcetera. और सेकंड होते हैं एक्सटर्नल सोर्सेज। क्या होते हैं? वो फंड जो बाहर से आप इकट्ठा करते हैं, आउटसाइड द बिजनेस। इसमें issue of debenture, bank loan, public deposit, borrowing from financial institution, ये सब इसमें आता है। तो इसी के साथ ये वाला टॉपिक भी खत्म होता है। इससे पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी तो वो ज़रूर देखना, और अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने से फ्रेंड में शेयर जरूर करें, और साथ में लगा छोटा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। और मैं कोशिश करूंगा कि आप कंटिन्यू रहूं और लगभग लगभग आपका सारा सिलेबस कंप्लीट करूं। मैंने अकाउंटेंसी में भी क्लास 11th के लिए, अ, बी आर एस तक वीडियो बनी हुई है और ट्रायल बैलेंस की जल्दी शुरू करने वाले हैं, तो आप उन सबको जरूर देखिए और अच्छे से अकाउंट और बिजनेस पढ़ते रहिए। इसी के साथ आपका इस चैनल और इस वीडियो दोनों को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।